हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में और आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, जहाँ भी होंगे खुश होंगे, खुशहाल होंगे। इसी के साथ अभी बज के बज रहे हैं शाम के पाँच और पाँच बज चुके हैं और मम्मी एक एक झपकी मार चुकी है।
चल रे एक एक झपकी।
<laughs> एक एक झपकी मार चुकी है और उसके बाद जो है मेरे बालों में तेल लगा रही हैं। और ना मेरे बालों में बहुत ज़्यादा ना ऐसे खुजली हो रहा है, ऐसे लग रहा है जुए हो गए हैं। मम्मी जुए हैं कि नहीं है?
नहीं है।
हाँ
का कबुआ
<laughs> जुए हैं कि नहीं? वो नहीं है तो खुजली क्यों हो रहा है?
नहीं है, वो
इतना खुजली हो रहा है मेरे बाल में।
अरे बाल पकते तब होते वो।
तो बाल पक गया है, मैं बुढ़ी नहीं हुई हूँ, मेरे बाल नहीं पके हैं अभी।
हम्म पूरे इधर हो बहन,
बुढ़ी की बात नहीं है, मतलब मेरे एक दो बाल पके हुए हैं, इधर के बीच के बाल पके हुए हैं।
हाँ
और एक्चुअली क्या है ना, मेरे बालों में रूसी भी हो जाता है बहुत ज़्यादा और सच में जूहे हो गए हैं, इस टाइप से दर्द हो रहा है। और मम्मी मस्त टाइप से एकदम ढासुम ढासुम करके मेरे बालों पे लगा रही है तेल। <laughs> और एली जैसे ही मैं आप लोगों को हेलो बोली हूँ ना, वैसे ही वो हेलो हो गई।
उठ गई।
उसको लगा मैं उसको हेलो बोल रही हूँ और खट से जग के बैठ गई है ना एली। और ऐसी करती है, रोना गाना कुछ नहीं, सोए रहेगी, खट से उठेगी और बैठ के खेलना शुरू। ऐसे बच्चों का बहुत डर है पता है, क्योंकि ये चारों हाथ पैर में भी चलने चलने लग गई है, दौड़ना शुरू हो गया है इसका। तो बस उठी और देखते नहीं रहे, अगर सोफे में ही सुता देती हूँ इसको, अगर हम यहीं पर बैठे हैं तो यहीं सुला देती हूँ, बिस्तर में सुला दिए, पता चला यहाँ पर सोफे में हम लोग बैठे हुए हैं और उठी और वहीं पर भागना शुरू, तो बिस्तर से धड़ाम। इसलिए बहुत डर लगता है इसका, इसलिए जो है यहीं पर चादर डाल के उड़ा दी थी और यहीं पर सुला दिए थे। और हम माँ बेटी मस्ती कर रहे थे, <laughs> टीवी देख रहे थे। हम लोग देख रहे थे हॉरर मूवी, कौन सा, the फैश the passion experiment, ऐसा कुछ मूवी है। बहुत डरावनी मूवी है, बहुत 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 डरावनी मूवी है। मज़ा भी आ गया, मज़ा भी आया, तो बहुत अच्छा लगा। और वो मूवी ख़त्म हुई है, उसके बाद जो है मुझे याद आ गया कि भाई मुझे बहुत थकावट लग रहा है जिम के कारण। जो है कल, आज दूसरा दिन है और जो है कल तो नॉर्मल एक्सरसाइज ही हुआ था, नॉर्मल वर्कआउट किए थे, पर आज जो है थाई का और ना पूरा मसल्स, मतलब अभी जो एक्सरसाइज चल रहा है वो चेस्ट को लेके चल रहा है, मतलब आर्म्स शोल्डर को लेके, और जो है अभी पैरों पैरों पे जो भी है, पैर में जो भी एक्सरसाइज है वो पैरों का चल रहा है। और आज जो एक्सरसाइज हुआ है, अरे बाप रे, एकदम मैं मेरे जांग जो है ना थाई एकदम पकड़ लिया है। ऐसे क्या बोलते हैं, एक्सरसाइज करके वर्कआउट करके, जैसे क्योंकि वर्क जिम जो है ऊपर है सेकंड फ्लोर में, तो वहाँ से जब ऐसे सीढ़ी के लिए उतर रही थी तो ऐसे लगा खट से, मतलब मेरा घुटना ऐसे खट से कटोरी छोड़ दिया, इस टाइप से, मतलब ताकत ही नहीं है ऐसे लग रहा था, ऐसे फील हो रहा था। उसके बाद जो है फाइनली ऐसे तैसे करके
जिम कर लिए।
हम कर लिए कर लिए और थोड़ा सा समझ में आ रहा है, सच में समझ में आ रहा है कि हाँ भाई जिम करने वालों को बहुत ताकत की ज़रूरत होती है भाई, बहुत ताकत की ज़रूरत होती है और बहुत ताकत होता है मसल्स। पर मेरे को ऐसा वाला बॉडी नहीं बनाना, मेरा पेट ही पचक जाए उतना ही बहुत है, और काफ़ी बढ़ गया है। तो बस अभी शाम का प्रोग्राम क्या है, एली उठ गई है, एली के लिए क्या बनाएंगे?
हम्म।
सुबह मैं सूजी का हलवा बनाई थी एली के लिए, अभी क्या बनाऊं?
क्या खाएगी बहन? क्या खाएगी बहन?
वो ओट्स बना दूं या फिर रागी का हलवा बना दूं फिर से?
बना दे जो भी बनाना है।
अभी एली के लिए बना देते हैं रागी का हलवा। नहीं वो सुबह तो मीठा बनाई थी मैं, तो अभी फिर मीठा क्यों बनाऊंगी, है ना।
हाँ, नमकीन बना दे।
केला भी खाई थी मीठा, वो भी है, तो अभी मैं नमकीन बनाऊंगी।
हाँ।
अभी बना देती हूँ एली के लिए ओट्स। मैं आ गई हूँ किचन में और मैं बना रही हूँ ओट्स। एली के लिए ओट्स रख दी हूँ बनाने के लिए, थोड़ा सा और हो जाइए तो फिर ये हो गया। थोड़ा सा ज़्यादा ही रख दी हूँ, कृषु के भी लिए हो जाएगा क्योंकि कृषु मैगी नहीं खाऊंगा बोल रहा है, तो इसी में दोनों को निपटा देंगे। और इधर उबल रही है मेरी चाय, गर्मा गर्म चाय, और टोस्ट भी है वैसे खाने के लिए, कृषु तो नहीं खाऊंगा बोल रहा है। और थोड़ा सा गाजर का हलवा भी बचा हुआ है तो इसी में निपटा दूंगी, कृषु का नाश्ता हो जाएगा। और अभी बनाऊंगी मैं मटर की सब्जी। तो बस ये चाय नाश्ता हो जाए हमारा, उसके बाद कृषु को पढ़ाने बैठूंगी, साथ में चना को उबालने बैठूंगी। और ये हो गया बिल्कुल तैयार, और इसको कर देती हूँ मैं बंद। ये हो गया है अपना तैयार। ठंडा होगा तो ये गाढ़ा हो जाएगा थोड़ा सा इसी में से। चाय बन गई है, मतलब कि फीकी चाय। तो ये चाय मैं निकाल लेती हूँ मम्मी के लिए, फीकी चाय। वाह। और हमारे लिए डाल लेते हैं शक्कर, एक और दो चम्मच, दो चम्मच शक्कर। और मैं खाऊंगी टोस्ट चाय के साथ।
और एली का नाश्ता जो है मैं निकाल लेती हूँ, मम्मी का चाय निकाल लेती हूँ। बड़े प्लेट में निकालूंगी ताकि जल्दी से ठंडा हो जाए। मम्मी के लिए मम्मी के लिए चाय, एली के लिए ओट्स और ये कृषि के लिए, कृषि के लिए निकाल लेती हूँ कटोरी। हमारा नाश्ता और चाय बन चुका है, बहुत ही टेस्टी और यम्मी। इसी के साथ एली के लिए भी नाश्ता ओट्स बन गया है, सबके लिए लेके जा रही हूँ। दो कप मेरा और भाई का चाय और मम्मी का फीका चाय जो कि पीती हैं वो। और इसी के साथ में हमारा जो है बन चुका है। चलिए इसको लेके चलते हैं बाहर में और एंजॉय करते हैं चाय और नाश्ता। और जैसे ही नाश्ता कंप्लीट होता है उसके बाद बेटे को मैं पोयम सिखाने वाली हूँ, तो चलिए उसका भी पोयम सुन लीजिए।
नानी की रोटी गोल गोल, पापा का पैसा गोल गोल, दादा का दादा का चश्मा गोल गोल, नानी की बिंदी गोल, ऊपर पंखा गोल गोल, नीचे धरती गोल गोल, झंडा गोल, सूरज गोल, चारी दुनिया गोल मटोल। एक लाइन भूल गए।
साथ जो है हमारी सब्जी वब्जी सारा कुछ बन के तैयार हो गया है। उसका वीडियो जो है मैं नहीं बता पाई क्योंकि नॉर्मल मैं मटर की सब्जी बनाई थी आज। देखेंगे सब्जी भी बन गई है। अब मैं खाना निकाल रही हूँ, तो बस अब खाना निकाल लेते हैं और जो है हम खा लेते हैं <laughs> क्योंकि खाने का ही काम बचा है, नौ बज चुके हैं। तो चलिए अब खाना जो है हम खाते हैं। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइज। अपना ध्यान रखिएगा, घर में रहिएगा, सुरक्षित रहिएगा। जय हिंद।